इस वीडियो पे गाइस हम लोग बात करने वाले हैं HDFC Ergo के हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में। इसके सभी प्लान्स को मैं कंपेयर करने वाला हूं। प्लस गाइस ये मार्केट के अंदर सबसे हाईएस्ट प्रीमियम चार्ज करता है हेल्थ इंश्योरेंस के लिए। प्लस इसके प्रो और कॉन्स क्या है HDFC Ergo health insurance के, ये सारी चीज़ जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे ज़रूर देखिएगा। तो देखिए गाइस रिसेंटली यहाँ पे जो है मिंट बास्केट करके बेसिकली मिंट एक जो है बेसिकली ऑनलाइन वेबसाइट है, लाइव मिंट करके न्यूज़पेपर भी आता है। इन्होंने एक सर्वे किया और इस सर्वे के अंदर इन्होंने जितने भी टॉप हेल्थ इंश्योरेंस थे उन सभी की यहाँ पे लिस्ट बनाई है। तो उसके अंदर आप देख सकते हैं सेकंड नंबर पे इन्होंने HDFC Ergo का ऑप्टिमा सिक्योर प्लान लगा ल, रखा हुआ है, जिसकी जो ओवरऑल रेटिंग है वो 4.8 के आसपास है। साथ में गाइस इनका जो प्लान है, इनका जो क्लेम सेटलमेंट रेशियो है वो सबसे हाईएस्ट है इन 2021-22। और प्लस गाइस इनका जो बेसिकली HDFC Ergo का जो प्लान है वो आपको पॉलिसी बाजार इन वेबसाइटों के ऊपर भी कंपेयर करने को नहीं मिलते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर इनके जितने भी प्लान्स हैं उन सभी को हम लोग कंपेयर करने वाले हैं। देखिए गाइस इनके अगर मैं मेजर प्लान्स की बात करूँ तो इनके पास में मेजरली चार प्लान्स हैं। एक का नाम है ऑप्टिमा सिक्योर करके, एक का नाम है ऑप्टिमा रिस्टोर, एक का नाम है माई हेल्थ सुरक्षा करके और एक का नाम है माई हेल्थ कोटी सुरक्षा करके। लेकिन इनका जो सबसे पॉपुलर प्लान होता है वो होता है ऑप्टिमा सिक्योर, क्योंकि इसके अंदर एक ऐसा यूएसपी है जो आपको और कहीं पे भी नहीं मिलता, जिसको हम लोग फोर एक्स यहाँ पे कवरेज बोलते हैं। अब गाइस ये फोर एक्स कवरेज है क्या, चलिए इसको एक एग्जांपल के साथ में समझते हैं। सो गाइस इसके लिए मैंने यहाँ पे ऑप्टिमा सिक्योर का सिंपली जो है एक प्रोस्पेक्ट खोल लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टेस्ट टेबल के अंदर। तो गाइस मान लीजिए आपने 10 लाख रुपए का एक बेसिक सम इंश्योर्ड का यहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस लिया HDFC Ergo से ऑप्टिमा सिक्योर करके प्लान। तो गाइस इसके अंदर क्या होगा, इंस्टेंटली आपको ये सिक्योर बेनिफिट करके इनका एक ऑप्शन होता है, यानी कि अगर आप 10 लाख का प्लान ले रहे हो तो अल्टीमेटली ये 20 लाख रुपए का आपको सम इंश्योर्ड प्रोवाइड करेंगे। यानी 10 लाख के पैसे आपने दिए हैं लेकिन आपको 20 लाख रुपए का यहाँ पे सम इंश्योर्ड दिया जाता है। उसके बाद में गाइस क्या होता है, तो अल्टीमेटली जो फर्स्ट ईयर होगा आपका, तो अगर मान लीजिए अगर आपका बिल जो है 10 लाख के बियॉन्ड भी जाता है तो अल्टीमेटली आपका हॉस्पिटल के अंदर आराम से वो सेटल हो जाएगा। मान लीजिए फर्स्ट ईयर आपने कोई भी क्लेम नहीं किया तो गाइस ये लोग क्या करते हैं, सिंपली बोनस यहाँ पे नो क्लेम बोनस जिसको हम लोग बोलते हैं वो सिंपली ये प्रोवाइड करता है। तो guys 50% of the sum insured ये प्रोवाइड करता है। तो मान लीजिए सेकंड ईयर में क्या होगा, 10 लाख रुपए आपका बेसिक सम इंश्योर्ड होगा और सिक्योर जो बेनिफिट ये लोग एक्स्ट्रा जो प्रोवाइड करते हैं वो भी 10 लाख रुपए होगा और साथ में आपका जो बोनस बनेगा वो 10 लाख का सिंपली 50% यानी कि 5 लाख रुपए बनेगा। और साथ में गाइस ये ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन बेनिफिट भी आपको प्रोवाइड करते हैं 10 लाख रुपए का। तो वैसे अगर आप देखोगे तो 10 लाख, 10 लाख और 5 लाख ये तीनों ही मिला के आपके 25 लाख रुपए हो जाएंगे। तो अगर मान लीजिए कहीं पे भी अगर आप क्लेम कर रहे हैं और आपका बिल जो है काफ़ी ज़्यादा हैवीली है, 15 लाख 20 लाख रुपए का बिल है, तो सीधा सीधा वो आराम से यहाँ पे सेटल हो जाएगा, जबकि आपका प्रीमियम यहाँ पे सेम रहने वाला है। यानी आप जो यहाँ पे पैसे दे रहे हैं प्रीमियम के वो केवल 10 लाख रुपए के दे रहे हैं, दस लाख रुपए एज ए सिक्योर बेनिफिट मिल रहा है और फर्स्ट ईयर आपने क्लेम नहीं किया था इसलिए पाँच लाख रुपए का आपको बोनस मिल रहा है। तो अल्टीमेटली आपका जो सम एश्योर्ड है वो दस लाख से सीधा पच्चीस लाख रुपए यहाँ पे बन चुका है दूसरे साल के अंदर। और गाइस ऐसे ही अगर आप मान लीजिए दो साल तक यहाँ पे क्लेम नहीं करते हैं तो आपका बोनस यहाँ पे पाँच लाख की जगह दस लाख रुपए हो जाएगा। और गाइस अगर आप सभी को यहाँ पे क्यूमुलेटिव करेंगे तो तीस लाख रुपए आपका वैसे बन जाएगा और इसके अंदर अगर आप रजिस्ट्रेशन के बेनिफिट भी यहाँ पे ऐड कर दोगे तो यहाँ पे चालीस लाख रुपए बन जाएगा। तो गाइस इसलिए ये बेसिकली फोर एक्स हो जाता है कि आपने प्लान लिया था दस लाख रुपए का, लेकिन अगर आप तीन साल तक क्लेम नहीं करते तो वो दस लाख रुपए अपने आप ही चालीस लाख रुपए का सम एश्योर्ड बन जाता है, यानी कि दस लाख की जगह सीधा फोर एक्स का आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है। अब गाइस बात करते हैं हम लोग इसके प्रीमियम की कि इसका प्रीमियम कितना आता है। तो गाइस इसके लिए सिंपली मैंने अपनी जो एज है, अपनी वाइफ की जो एज है वो ट्वेंटी नाइन रखी है, प्लस मैंने अपनी डॉटर की एज जो है वन ईयर रखी है। और गाइस सेम मैंने पॉलिसी बाजार के ऊपर भी सेम मैंने पैरामीटर्स यहाँ पे डाले हुए हैं। तो देखिए गाइस अब देखते हैं कि यहाँ पे क्या क्या प्रीमियम आता है। तो यहाँ पे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, एक ऑप्टिमा सिक्योर डिडक्टेबल अमाउंट के साथ में दिख रहा है और एक ऑप्टिमा सिक्योर दिख रहा है। गाइस बात करते हैं कि डिडक्टेबल अमाउंट क्या होता है। तो गाइस अगर आप अपना बेसिकली प्रीमियम कम करवाना चाहते हैं कहीं पे भी, तो आप कंपनी को ये बोलते हैं कि जैसे फॉर एन एग्जांपल इस प्लान के अंदर पच्चीस हज़ार रुपये मैं अपनी जेब से दूंगा। मान लीजिए आपका जो मेडिकल का बिल है, हॉस्पिटल का जो बिल है वो एक लाख रुपये का है, तो पच्चीस हज़ार भाई मैं हमेशा अपनी जेब से दूंगा जब भी मैं क्लेम करना चाहूँगा, और बाकी का जितना भी अमाउंट है वो पूरा का पूरा कंपनी देगी। तो गाइस इस केस में क्या होता है, आपका प्रीमियम यहाँ पे कम हो जाता है। लेकिन अगर आप ऐसी कंडीशन नहीं चाहते तो आपका प्रीमियम यहाँ पे अगर मैं अल्टीमेटली बात करूँ H D F C Optima secure के अंदर without any kind of the deductible, तो यहाँ पे आपका प्रीमियम अट्ठारह हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये आता है। अगर आपकी एज ट्वेंटी नाइन ईयर्स है, आपकी वाइफ की भी एज ट्वेंटी नाइन ईयर है, तो इस पैरामीटर के ऊपर ये प्रीमियम आता है। लेकिन गाइस वहीं पे अगर मैं कंपेयर करूं मार्केट के अंदर और यहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के साथ में, तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, चाहे मैं केयर का एग्जांपल लूँ, वहाँ पे भी आपका प्रीमियम ग्यारह से बारह हज़ार रुपये आएगा पाँच लाख के सम एश्योर्ड के ऊपर। वहीं पे गाइस अगर मैं स्टार की भी बात करूं तो वहाँ पे भी आ, आपका ऑलमोस्ट इतना आता है। तो गाइस यहाँ पे अगर आप प्रीमियम देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम यहाँ पे आपको दिखाई देगा, अट्ठारह हज़ार रुपये का प्रीमियम दिखाई देगा, पाँच लाख का सम एश्योर्ड है। लेकिन मैंने आपको जो बताया फोर एक्स का बेनिफिट, यानी कि ये पाँच लाख अगर आप तीन साल तक बेसिकली कोई भी क्लेम नहीं करते हैं तो सीधा इसका चार गुना हो जाएगा, यानी कि ये पाँच लाख सीधा सीधा आपका बीस लाख रुपए का सम एश्योर्ड हो जाता है अगले तीन सालों के लिए अगर आप यहाँ पे क्लेम नहीं करते हैं तो। अपने गाइस अगर मैं दूसरे बेनिफिट की बात करूँ, रूम कैपिंग के ऊपर कोई भी लिमिट नहीं है। यहाँ पे आपको प्री हॉस्पिटलाइजेशन सिक्सटी डेज और पोस्ट यहाँ पे आपको वन एटी डेज वगैरह मिल जाएगा। अगर आपका hospitalisation include the Covid nineteen है वो आपको मिल जाएगा। साथ में गाइस यहाँ पे इमरजेंसी एयर एम्बुलेंस वगैरह की भी आपको एक्सपेंसेस वगैरह मिल जाएंगे। साथ में गाइस यहाँ पे आपके डोमेस्टिक एक्सपेंसेस, यानी कि अगर आप हॉस्पिटलाइजेशन एट होम कर रहे हैं तो वो भी आपके एक्सपेंसेस के अंदर कवर है। इसके अलावा गाइस अगर मैं वेटिंग पीरियड की बात करूँ तो दो टाइप के इनके वेटिंग पीरियड है। जो प्री एग्जिस्टिंग डिजीज होगी उसके ऊपर सिंपली तीन साल का यहाँ पे वेटिंग पीरियड लग जाता है।
वहीं पे जो स्पेसिफिक डिजीज़ है इन्होंने एक पूरी लिस्ट बना रखी है, इसके अंदर आप देख सकते हैं कौन कौन से यहाँ पे डिजीजेस दे रखी है। तो उसके अंदर उन्होंने यहाँ पे दो साल का वेटिंग पीरियड वगैरह दे रखा है। और साथ में अगर आप नई पॉलिसी परचेज करेंगे जो थर्टी डेज़ का और नॉर्मली जो स्टैंडर्ड वेटिंग पीरियड होता है वो इसके ऊपर भी यहाँ पे एप्लीकेबल होने वाला है। इसके अलावा गाइस अगर मैं बात करूँ हॉस्पिटलाइजेशन के एक्सपेंसेस वगैरह हो गए, रूम रेंट हो गया, आईसीयू के चार्जेस वगैरह हो गए, आपका सर्जन हो गया, एनेस्थीसिया हो गया, ये सब कुछ यहाँ पे कवर होता है। और सबसे अच्छी बात इस प्लान की मुझे ये लगी कि इसके अंदर जो कंज्यूमेबल्स होते हैं वो भी बेसिकली यहाँ पे कवर है, आपको अपनी जेब से एक पैसा नहीं देना पड़ता है। इसके अलावा गाइस इसके अंदर आपको आयुष ट्रीटमेंट वगैरह भी यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। और गाइस आपको ऑर्गन डोनर एक्सपेंसेस वगैरह भी यहाँ पे आपको कवर हो जाते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप वगैरह भी मिल जाता है फ्री ऑफ the cost. और अगर आपके पास में एक फैमिली फ्लोटर प्लान है तो पांच लाख के ऊपर बात करूँ तो पच्चीस सौ रुपये पर पॉलिसी पर ईयर बेसिकली आपको यहाँ पे रिम्बर्समेंट वगैरह मिल जाता है, जिसके अंदर आप अपने नॉर्मल चेकअप वगैरह यहाँ पे ले सकते हो। तो गाइस अगर इस पॉलिसी की मैं सिंपली यूएसपी की बात करूँ तो इसके अंदर एक ही यूएसपी है कि ये, ये आपको एक सिक्योर बेनिफिट करके एक एडिशनल बेसिकली यहाँ पे सम एश्योर्ड देता है, यानी जितना आप सम एश्योर्ड लेंगे उसका सीधा आपका डबल कर देगा फर्स्ट डे के ऊपर ही। और उसके बाद में भी अगर आप क्लेम नहीं करेंगे तो आपको बोनस मिलेगा और ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन का बेनिफिट भी मिलेगा। तो ये जो चारों चीज़ें हैं वो मिलके अपने आप में इस प्लान को जो है बहुत अच्छा बना देती है। अब भाई बात करते हैं इसके कॉन्स क्या है। तो देखिए कॉन्स तो एक ही है कि इसका प्रीमियम बहुत ही ज़्यादा है, अट्ठारह हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये। वहीं पे अगर मैं किसी नॉर्मल एक इंश्योरेंस कंपनी से यहाँ पे same kind of the health plan लेता हूँ पाँच लाख रुपए का, मुझे सिर्फ ग्यारह से बारह हज़ार रुपये यहाँ पे भरने पड़ते हैं। वहीं पे अगर मैं इसको सिंपली केयर के सुप्रीम से भी कंपेयर करता हूँ, जहाँ पे आपका नो क्लेम जो बोनस है वो ढाई लाख रुपए से इंक्रीज होता है और दो साल तक अगर आपने क्लेम नहीं किया तो सिंपली अगर आपका पाँच लाख का सम एश्योर्ड है तो वो दस लाख रुपए का बन जाएगा। तो गाइस उस केस में भी मुझे लगता है ये प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा हैवीली है, अट्ठारह हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये, वो भी साल भर का देना सिर्फ पाँच लाख के सम एश्योर्ड के लिए। और ऑब्वियसली बात है वो फोर एक्स हो जाएगा, लेकिन देखिए कभी भी यहाँ पे कुछ भी सिचुएशन बदल सकती है। अगर आप एडमिट वगैरह हुए और इतना ज़्यादा अगर आपका बिल वगैरह नहीं बनता है, क्योंकि अभी आपकी यंग एज है, तो उस केस में अट्ठारह हज़ार रुपये देना यहाँ पे कोई भी जो है समझदारी वाली बात नहीं है। बाकी गाइस अगर मैं इसका प्रीमियम जो है और अदर इंश्योरेंस कंपनी की इक्वल लाना चाहता हूँ तो इन्होंने मुझे एक सिंपली ऑप्शन दे रखा है कि पच्चीस हज़ार रुपये आपको अपनी जेब से देने पड़ेंगे। लेकिन देखिए अगर मैं डिडक्टेबल कराऊंगा तो फिर यहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस का कोई भी यहाँ पे मतलब नहीं रह जाता है, क्योंकि अगर मेरा सिंपली पचास हज़ार रुपये का भी बिल आता है हॉस्पिटल का तो मुझे अपनी जेब से पच्चीस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे और पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पे सिंपली हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी देगी। Guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.